अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप अल्लाह के फज़ल करम से खैरियत व आफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, आपने page number four and five पढ़ा है। तो आज हम यहाँ पे Nuktou ki pehchan पढ़ेंगे, यानी किस हुरूफ पे कितने नुक्ते होते हैं। तो चलिए देखते हैं। पहले यहाँ पे बा है, बा के नीचे है एक नुक्ता, नुक्ता मतलब डॉट। ता के ऊपर हैं दो नुक्ते, सा के ऊपर हैं दो नुक्ते, जीम के बीच में है एक नुक्ता, खा के ऊपर है एक नुक्ता, ज़ाल के ऊपर है एक नुक्ता, ज़ा के ऊपर है एक नुक्ता, शीन के ऊपर है तीन नुक्ते, ज़ाद के ऊपर है एक नुक्ता, ज़ा के ऊपर है एक नुक्ता, गैन के ऊपर है एक नुक्ता, फ़ा के ऊपर है एक नुक्ता, कौफ के ऊपर है दो नुक्ते, या के नीचे हैं दो नुक्ते और या के नीचे हैं कितने नुक्ते? दो नुक्ते। डियर स्टूडेंट्स, ये आपको लर्न रखने हैं कि किस हुरूफ पे कितने नुक्ते होते हैं। ऐसे ही आपको यहाँ पे लर्न रख, रखनी है ये मुख्तसर सूरत जो होती है हुरूफ की, वो आपको लर्न रखनी है। अलिफ अगर हम ऐसे लिखते हैं तो इसकी मुख्तसर सूरत ऐसे आएगी, यह है अलिफ अलिफ अलिफ। बा अगर हम ऐसे लिखते हैं तो इसकी मुख्तसर सूरत ऐसे आएगी, ये है बा, ये भी है बा। ता अगर ऐसे लिखते हैं तो इसकी मुख्तसर सूरत ऐसे आएगी, ता ता ता। जीम की मुख्तसर सूरत ऐसे हैं, दाल की ऐसे, आइन आइन, फा फा, कैफ कैफ, लाम लाम, मीम मीम, नून नून, हा हा हा, हमजा हमजा, या या। डियर स्टूडेंट्स, होप आप ये लर्न रखेंगे कि किस हुरूफ पे कितने डॉट होते हैं और किस हुरूफ की कौन सी मुख्तसर सूरत होती हैं। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।